नहीं रहे महाभारत के भीम। एक्टर Praveen Kumar सोबती, जिन्होंने बी आर चोपड़ा के महाभारत में भीम का किरदार निभाया था, जिस किरदार ने उन्हें पॉपुलैरिटी दी, वो इस दुनिया से चल बसे। प्रवीण लंबे समय से स्पाइनल प्रॉब्लम से जूझ रहे थे, बेड रेस्ट पर थे, चल नहीं सकते थे और एंड में तो इतनी मुसीबत ऊपर आई कि फाइनेंशियल क्राइसिस से तक जूझ रहे थे। एक महीने पहले ही Praveen Kumar को लेकर खबर आई थी कि कैसे जिस शख्स ने ना सिर्फ इंडियन सिनेमा बल्कि स्पोर्ट्स और सिक्योरिटीज़ को भी अपनी सर्विसेज दी, उन्हें बुढ़ापे में आर्थिक तंगी से जूझना पड़ रहा है। कम ही लोग जानते हैं कि Praveen Kumar सोबती, जिनकी हाइट कदकाठी बहुत अच्छी थी, वो सबसे पहले एक एथलीट थे। हैमर और डिस्क थ्रो का हिस्सा रहे। कई सारे इंटरनेशनल लेवल के गेम्स में उन्होंने हिस्सा लिया, जिसमें एशियन गेम्स और ओलंपिक गेम्स भी शामिल है। इसके बाद Praveen Kumar सोबती ने बीएसएफ ज्वाइन कर लिया और कई सालों तक वो बीएसएफ का हिस्सा रहे। हालांकि बाद में उनका रुझान film इंडस्ट्री की तरफ हुआ और तब उन्होंने फिल्मों में रोल करने शुरू किए। सबसे ज़्यादा पहचान दिलाई महाभारत सीरियल में, जिसमें उन्होंने भीम का किरदार निभाया और तब से लेकर अब तक वो 50 से ज़्यादा फिल्मों में काम कर चुके हैं। पिछले कुछ समय से Praveen Kumar सोबती की स्पाइनल इंजरी के कारण हालत ख़राब हो गई थी, चल फिर नहीं पा रहे थे, बेड पर ही थे। उनकी पत्नी उनका ख्याल रख रही थी, घर में कमाई करने वाला कोई नहीं था। जो पेंशन आती थी उससे घर का खर्चा तो चलता था, लेकिन मेडिकल एक्सपेंसेस निकालना मुश्किल हो रहा था। प्रवीण सोबती ने मरने से पहले एक इंटरव्यू दिया था जिसमें उन्होंने नाराज़गी जताई थी सरकार की तरफ कि कैसे एक एथलीट, एक सिक्योरिटी फोर्सेस का भी वो हिस्सा रहे और सिनेमा में भी योगदान किया। तीन फील्ड में इतना मुकाम पाने के बावजूद कैसे सरकार ने उनसे मुंह मोड़ दिया और उन्हें आर्थिक मदद तक नहीं की गई। उस इंटरव्यू को अभी एक महीना ही हुआ था कि आज खबर आ गई, 74 की एज में Praveen Kumar सोबती चल बसे। इंडियन सिनेमा ने खोया एक और बेहतरीन एक्टर।